हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज मैं आपको संघर्ष और सफलता की एक कहानी सुनाऊंगा और आशा है आपको आनंद लगे और आपको कुछ सीख भी मिले। तो पेश है कहानी।
एक गांव में एक गरीब किसान था जिसका नाम रामलाल था। उसके पास खेती के लिए केवल एक हल ही था और वह अपने परिवार को पालने के लिए बहुत मेहनत करता था। एक दिन उसने खेत में एक अनूठा पेड़ देखा जिस पर अनजाने में एक सोने का पेड़ था। रामलाल ने सोने के पेड़ के नीचे खुदाई की और सोने के सिक्के निकाले। वह उन्हें लेकर खुशी से गांव के सरपंच के पास गया। सरपंच ने उसे सिक्कों की एक छोटी सी राशि दी, जिससे रामलाल अपने परिवार को खुशियों की खिलखिलाहट लेकर वापस गया। कुछ समय बाद वह खेती में एक और अनूठा पेड़ खोजा जिसमें अनजाने में रत्न होते थे, लेकिन इस बार उसने उन रत्नों को छोड़ दिया और किसानों की सहायता के लिए एक निधि स्थापित की। उसने अपनी संघर्ष और समर्थन के साथ समृद्ध की यात्रा शुरू की। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि संघर्ष और समर्थन के साथ ही सफलता मिलती है। हमें हमेशा अपने लक्ष्य के लिए मेहनत करते रहना चाहिए और दूसरों की मदद करना भी महत्वपूर्ण है।